बलिया के नरही में हर महीने करणों की अवेद वसूली के बाद यूपी पुलिस और प्रिशासन पूरे एक्शन मोड में हैं। एक दिन पहले चापे मारी करने के बाद आजमगड रेंज के डियाईजी वेबब कृष्ण ने देर शाम पुलिस लाइन सभागार में जिले के एसपी और एसेचों के साथ बैठक की। बैठक में मौजूद बाकी तमाम पुलिस अधिकारी संद रहे गए। लिये थी। इस बैठक में डियाईजी ने अधिकारियों को जमकर फटकार लगाई। और सभी अधिकारियों को अपने काम करने के तरीके बदलने की चेतावनी दे डाली। बैठक के दोरान डियाईजी ने कहा कि बलिया पुलिस की कारशेली से पूरे पुलिस की छवी खराब हुई है। उन्होंने अधिकारियों से कहा कि सभी थाना प्रभारी अपने क्षेतर में जो नाबालिक फार्सा गेंग, यादव गेंग और शिकारी गेंग चला रहे हैं इन सभी पर कड़ी कारवाई करें। दरसल बलिया में यूपी बिहार बॉर्डर पर अवेद वसूली सिंडिकेट का भंडा फोड हुआ था। यूपी बिहार बॉर्डर पर पुलिस वाले ही पैसे लेकर शराब, मवेशी और बालू लदे ट्रकों को बॉर्डर पार कराते थे। एक्शन लेते हुए कोरंटा डी ही चौकी के सभी छे पुलिस करमियों और धाना अध्यक्ष नरही पनिलाल को सस्पेंड कर दिया। वहीं इस खुलासे के बाद एक तरफ जहां यूपी पुलिस की फजियत हो रही है। वहीं आजमगड मंडल के डी आजी खुद बलिया में कैम्प किये हुए हैं और अधिकारियों की क्लास लगा रही हैं। पंजाब केसरी टीवी के लिए बलिया से मुकेश मिश्रा की रिपोर्ट। हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकान को दबाएं।